इमाचल के टिक टू Oh पर मन्तन जारी है डिलि में कॉंगरेस कारी समिती की बैठकुई चार सीट उपर कॉंग्रेस सुमीद्वारों को लेकर मन्तन किया गया तैसुक्विंदर सिंग सुक्षु देली में मौझूद हैं और इमाचिल कॉंगुरेस के अधिक्ष प्रतिभास सिंग भी देली में मौझूद है तो है माचल कॉंग्रेस के उम्मीद्वारों का नाम फाइनल हो जाएगा बहुत मुम्किन है इस बीच आपको बता दें कि दिली में कॉंग्रेस के उम्मीद्वारों को लेकर मन्थन किया गया इस बैठक में प्रत्याश्यू पर चर्चा की गई सेम सुखमिंद्र सिंग सुखू और कॉंग्रेस की प्रदेश अधिक्ष प्रतिभास सिंग भी दिली में मौझू तो एहम खबर आपको इमाचल प्रदेश के हवाले से दे रहें कॉंग्रेस वाकिंग कमीटी की बैठक हुए दिली में और बरे हिमाचल के उमिद्वारो को लेकर मंतन किया गया。 बता दें आपको की कॉंग्रेस वर्किング कमीटी की सबटक के दोरान लोगस वायों के नामों पर चर्चा की गई चुनाव को लेकर रावर्किंग कैसी होगी उस पर भी चर्चा की गई और इस बीच इमाचल की भी चार सीटो पर कॉंग्रिस के उमिद्वारू के नामों पर चर्चा की गई प्रदीब ठाकुर हमारे बीरो है इस खबर पर मेरे साथ बने हुए प्रदीब कांगर्स कमिटी के बैठेक में माचल को मेद्वारू को लेकर भी चर्चा वी जान सकते प्रदीप क्या कोई फाइनल नतीज़ा निकला उम्मीद्वारू के नाम पर कोई फाइनल मोहर लगी क्या विल्कु देखी कॉंगर्स वर्किंग तुमेशी की बैटर के सब्सक्राइब दिल्ली में चल रही है और लोकस्वा चुनाव के मद्दे नजर जो मैंस्टों किया जाना है और उसके लिए गारंटियां भी दी गई है है उसको लेकर बिस्केशन होनी है और उसके बाद जो कैंडियर्स यही कि जल्दी ही कांगर्स पार्टी अपने चारों सीथो पर कैंडियर्स वहां पर टैक कर लेंगी जी झाल झाल झाल